हेलो नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है। और आज मैं आप लोगों के लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूं जिसमें मैं आपको exercise 5.2 के क्वेश्चंस कराने वाला हूं। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आपको क्वेश्चन दिखाई दे रहा है, an AP consist of 50 terms. एक एपी में कितने टर्म्स हैं, कितने पद है? 50 टर्म है। थर्ड टर्म कितना है? 12। और लास्ट टर्म कितना है? लास्ट टर्म का मतलब क्या है? 50 टर्म। जो लास्ट टर्म है वो कितना है? 116 है। तो आपको क्या फाइंड करना है? ये वाला टर्म, ट्वेंटी नाइन्थ टर्म बताना है। मैं बात करता हूँ थर्ड टर्म की। थर्टी, जो थर्ड टर्म है वो 12 है, ठीक है। और बात करता हूँ जो 50वां टर्म है, फिफ्टियथ टर्म जो है वो कितना है? हम्म, तो देखिए फिफ्टी टर्म जो है वो 106 है। अगर मैं इसको आगे फर्दर सॉल्व करूँगा तो थर्ड टर्म की वैल्यू क्या होती है? A plus two D. A plus two D की वैल्यू कितनी होगी? 12। और इसकी वैल्यू कितनी होगी? A plus forty nine D. A plus forty nine D की वैल्यू कितनी होगी? 106। इसको जब मैं माइनस करूँगा, इसको जब मैं माइनस करूँगा तो मेरी ये वैल्यू कट जाएगी। तो इधर कितना आ जाएगा? Minus forty seven, minus forty seven D. और ये वाली वैल्यू मेरी कितनी आ जाएगी? ये वाली आ जाएगी 94 माइनस की। इससे जब मैं कैंसिल आउट करूँगा तो इसका मतलब है मेरी डी की वैल्यू कितनी आ जाएगी? 2, राइट। डी की वैल्यू अगर मेरी 2 है तो putting the value of D in equation 1, A की वैल्यू निकालने के लिए, तो putting the value of, putting the value of D in equation, in equation 1, अगर मैं इस 1 में इसको पुट कर देता हूं तो ए प्लस टू इंटू में टू इक्वल टू कितना हो गया? 12। तो ये कितना आ जाएगा? ए की जो वैल्यू होगी 12 माइनस फोर, ए इक्वल टू कितना हो जाएगा? 8, ठीक है। ए की वे जो वैल्यू होगी मेरी कितनी आ जाएगी? 8 हो जाएगी। अब आपके सामने है ट्वेंटी नाइन्थ टर्म आपको बताना था, ट्वेंटी नाइन्थ टर्म आपको बताना है, तो इस ट्वेंटी नाइन्थ टर्म की वैल्यू क्या होगी? Twenty ninth term equal to A plus twenty eight D, ठीक है। बस इसमें पुट कर दो। ए की वैल्यू आ गई 8 प्लस डी की जो वैल्यू आई है, डी की वैल्यू कितनी आई है? वो आई है आपकी 2, राइट। 2 की वैल्यू यहाँ पुट कर दो तो ये हो जाएगा 8 प्लस में 56, ये कितना हो जाएगा आपका टोटल 64। इसका मतलब ट्वेंटी नाइन्थ टर्म जो होगा, ट्वेंटी नाइन्थ टर्म जो होगा वो कितना हो जाएगा आपका 64। बात क्लियर है आपको? चीज़ समझ में आई है आपको? ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। नहीं समझ में आ रहा तो इस वीडियो को आप दोबारा रिवाइंड करके देखो, बैक करके देखो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, if the third term and the ninth term of an AP, of an AP are 4 and minus eight respectively, find the term, find which term of AP is 0। इसका जीरो टर्म कौन सा होगा वो आपको बताना है। अगर मैं थर्ड टर्म की बात करता हूँ प्यारे बच्चों, थर्ड टर्म की मैं बात करता हूँ, third term is equal to कितना है? Third term is equal to 4। Third term कितना है? 4 है।
Third term is 4 and ninth term, मैं नाइन्थ टर्म की बात करता हूं, वो कितना है, माइनस एट। थर्ड टर्म की वैल्यू सॉल्व करूंगा तो ये हो जाएगा a plus two D, a plus two D equal to कितना हो गया, माइ फोर, और ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा नाइन्थ टर्म की value a plus eight D equal to कितना हो गया, माइनस एट। सॉल्व करूंगा मैं इसको, माइनस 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 और ये प्लस हो जाएगा, राइट। इधर minus six D equal to कितना हो जाएगा, आठ चार बारह। इसको जब मैं सॉल्व करूंगा तो ये कितना, डी की वैल्यू मेरी कितनी आ जाएगी, डी की वैल्यू माइनस टू आ जाएगी। बात क्लियर। डी की वैल्यू, डी की वैल्यू माइनस टू आ जाएगी तो ए की वैल्यू आप निकाल सकते हैं पुट करके, putting the value of D, putting the value of D, ठीक है, इन इक्वेशन, इन इक्वेशन वन, अगर मैं वन में पुट करता हूं तो a plus two into D की value minus two equal to four, a minus four equal to four, ये इधर आकर प्लस हो जाएगा तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, four plus four equal to eight, right. आपको क्या बताना है, आपको फाइंड करना है which term of A P is zero. ये जीरो कौन सा होगा, कौन सा टर्म जीरो होगा। हम मान लेते हैं कि zero is the last term, हम मान लेते हैं कि जीरो क्या होगा, लास्ट टर्म होगा। इसका मतलब a n equal to zero, A की वैल्यू आपके सामने आठ है, डी की वैल्यू आपके सामने माइनस टू है, एन की वैल्यू फाइंड करना है, राइट। फार्मूला लगाएंगे a n equal to a plus n minus one D. A n की वैल्यू क्या हो गई, जीरो इक्वल टू ए की वैल्यू एट प्लस एन नहीं पता माइनस वन, डी की वैल्यू माइनस टू। सॉल्व करेंगे, zero eight minus two n minus plus की जगह पर प्लस टू हो जाएगा। ये तो इसको इधर लेकर आएंगे, ये हो जाएगा दस, इधर आकर ये माइनस टेन हो जाएगा equal to minus two n. Minus से माइनस कट जाएगा, इससे ये कट जाएगा, तो इसका मतलब इधर क्या बचेगा, फाइव इक्वल टू एन। इसका मतलब है कि जो जीरो होगा, zero is the fifth term, fifth term of an AP is zero, ठीक है, जीरो इज फिफ्थ टर्म, ठीक है। इसका जो फिफ्थ टर्म होगा वो क्या होगा, वो जीरो होगा। ये चीज़ क्लियर हुई, ठीक है। क्वेश्चन समझ में आ रहा है, थोड़ा जोश ले आओ भैया, क्वेश्चन को थोड़ा प्रैक्टिस करना और रिवाइज करना। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, ठीक है। कह रहा है कि seventy, seventeenth term of an AP is exceed, exceeds its tenth term by seven, find the common difference. It's very simple. Seventeenth term की बात कर रहा है, seventeenth term is exceed by tenth term. Seventeenth term जो है टेंथ टर्म से कितना ज़्यादा है, सात ज़्यादा है। दोनों को बराबर करने के लिए मैं भैया सेवन इसमें ऐड कर दूंगा, क्योंकि दोनों को बराबर करना है। ये सेवन ज़्यादा है तो सेवन इसमें ऐड कर दिया, ठीक है। तो सेवनटीन्थ टर्म की वैल्यू क्या हो जाएगी, A plus sixteen D equal to A plus nine D plus seven. A से ए कैंसिल हो गया और sixteen D minus nine D equal to seven. इस नाइन डी को मैं इस तरफ ले आया, माइनस हो गया, ठीक है। इधर बचेगा आपका seven D equal to seven, इससे ये कट गया, इसका मतलब डी की जो मेरी वैल्यू आई वो कितनी आई, वन आई। सिंपल सा क्वेश्चन था, वेरी सिंपल, कॉमन डिफरेंस निकालना था और आपने कॉमन डिफरेंस निकाल दिया है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन में कह रहा है कि which term of AP 3, 15, 27, 39 will be 130 more than its 54th term। कौन सा टर्म इसके चौवनवें पद से 132 ज़्यादा होगा। हम बात करते हैं ए की। ए की वैल्यू मेरा कितना है, थ्री है। मैं बात करता हूँ डी की। डी के मेरी वैल्यू कितनी होगी, पंद्रह में से तीन माइनस करूँगा कितना बचेगा, बारह। एन की मैं बात करता हूँ, यहाँ पर मुझे दे रखा है चौवन, और ए एन की मैं बात करता हूँ, मुझे नहीं पता वो चौवनवा पद कितना होगा, चौवनवा पद मैं निकाल लेता हूँ। A N equal to A plus N minus one D, ठीक है। ए एन की वैल्यू कितनी है नहीं पता, ए एन की वैल्यू ऐसी रहने देते हैं, इसकी जगह पर मैं रख देता हूँ ए फिफ्टी फोर। ए की वैल्यू मेरा थ्री प्लस एन की value fifty four minus, right, fifty four minus one, और डी की जो मेरी वैल्यू होगी वो कितनी हो जाएगी, डी की वैल्यू मेरे दे रखा है ट्वेल्व, राइट। तो ये हो गया A fifty fourth term equal to three plus ये हो जाएगा तिरपन, फिफ्टी थ्री इंटू में ट्वेल्व। अब इसको सॉल्व करते हैं, थ्री प्लस में बारह तिया छत्तीस, थ्री कैरी किया, बारह पंचे साठ और तीन तिरसठ, ठीक है। तो इसका मतलब है कि ए फिफ्टी फोर्थ टर्म जो मेरा आ गया वो ए फिफ्टी फोर्थ टर्म आएगा थ्री सिक्स सिक्स थर्टी नाइन, ठीक है। अब कह रहा है कि कौन सा टर्म इसके चौवनवें पद से, चौवनवा पद तो हमने निकाल लिया, फिफ्टी फोर्थ टर्म वो कितना है सिक्स थर्टी नाइन आया, ठीक है। तो इसमें हम अब ऐड करेंगे वन थर्टी टू, ठीक है। Fifty fourth term, fifty fourth term plus one thirty two कितना हो जाएगा सिक्स थर्टी nine plus one thirty two, ये कितना हो जाएगा आपका इलेवन सेवन और ये सेवन। इसका मतलब है कि कौन सा पद ये बताना है कि इसको हम मान लेते हैं कि ये हमारा न्यू क्या है, न्यू लास्ट टर्म है, हमारा क्या है या न्यू लास्ट टर्म है। इसको जब आप आगे सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, A N equal to A plus N minus one और क्या निकल कर आएगा डी। इक्वेशन ये रखनी है, seven one seventy seven equal to A की वैल्यू कितना है मेरा थ्री है, थ्री प्लस एन नहीं पता माइनस वन, डी की वैल्यू है मेरा ट्वेल्व, ठीक है। Seven seven one equal to three plus twelve N minus twelve, ये माइनस नाइन हो जाएगा, माइनस नाइन इधर आकर प्लस हो जाएगा, ये हो जाएगा सात सौ अस्सी, ये माइनस का नाइन हो जाएगा और माइनस नाइन इधर आकर प्लस हो गया, इक्वल टू ये हो गया मेरा बारह एन, बारह से इसको कैंसिल आउट करेंगे, बारह छः बहत्तर और छः बचेगा बारह पंचे साठ, इसका मतलब है सिक्सटी फोर्थ सिक्सटी फिफ्थ टर्म, इसका मतलब है पैंसठवां पद जो होगा वो चौवनवें पद से एक सौ बत्तीस ज़्यादा होगा। बात क्लियर है? इसका मतलब है कि sixty fifth term is more than fifty fourth term by one thirty two. Clear? ये चीज़ आपको समझ में आई होगी, ठीक है। तो इतना क्वेश्चन आज के लिए बहुत है। इन, इन क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस करिए, बाकी क्वेश्चंस मैं अगले वीडियो में लेकर आऊँगा। चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में। Keep studying.